Hey guys, welcome to Success Dilip. मैं दिलीप कुमार, स्वागत है आपका इस वीडियो में। तो दोस्तों आज हम डिस्कस करने वाले हैं एनएपीएस अप्रेंटिसशिप का न्यू पोर्टल के बारे में। गाइस इससे पहले मैं ITI से रिलेटेड वीडियो बना चुका हूं, कैसे इसको रजिस्ट्रेशन करना है आप सबको पता है। जो पुराना वाला पोर्टल था अप्रेंटिसशिप का वो क्लोज़ कर दिया गया है लिंक को लेकर, और यहाँ पर न्यू वेबसाइट लॉन्च किया गया है और उसी वेबसाइट पे आपको यहाँ पे रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा। अदरवाइज जितने भी सारे कैंडिडेट हैं पुराने वाले पोर्टल पे रजिस्ट्रेशन किए थे उनको भी करना पड़ेगा। अगर आप अभी तक नहीं किए हैं तो डिस्क्रिप्शन वीडियो का लिंक होगा, आप कर सकते हैं। तो खास करके मैं अब बात करने वाला हूँ Tenth पास, 12th पास और Diploma ग्रेजुएट वाले कैसे इस फॉर्म को फिलअप करना है। वो काफ़ी सारे कमेंट कर रहे हैं, सर सिर्फ ITI फॉर्म फिल कर सकते हैं क्या, हम भर सकते हैं कि नहीं, हमारी क्या सुविधा है इस पोर्टल पे गवर्नमेंट की तरफ से। तो इस वीडियो में टोटली हम डिस्कस करने वाले हैं गाइस, आप सबको मौका है कि नहीं मौका है इस वीडियो में पूरी जानने वाले हैं। तो जितनी भी Tenth 12th ग्रेजुएट पास बच्चे इस वीडियो को देख रहे हैं, शुरू से लेकर अंत तक पूरा देखिएगा, फुल डिस्कशन और फुल जानकारी के साथ इस वीडियो में आपको यहाँ पर मिलने वाली है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं।
और एक बात गाइस, अगर आप इस चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस कर दें गवर्नमेंट जॉब की इसी तरह पल पल की अपडेट पाने के लिए।
तो गाइस जब से ये न्यू पोर्टल लॉन्च किया गया है तो मैंने ऑलरेडी वीडियोस लाई थी, बनाई थी यहाँ पर इससे रिलेटेड, अदरवाइज इन्फॉर्मेशन से इसका फॉर्म कैसे फिलअप करना है इसकी टोटली मैं वीडियो ऑलरेडी बना चुका हूँ। आपने अभी तक फॉर्म नहीं फिल किया तो डिस्क्रिप्शन वीडियो का लिंक आप फिल कर सकते हैं ITI कैंडिडेट के लिए। अदरवाइज जितने भी Tenth के Tenth पास हैं, 12th पास हैं, ग्रेजुएट किए हुए हैं, वो काफ़ी मेरे यहाँ पे जो वीडियोस में कमेंट करते हैं और कमेंट कर रहे हैं कि सर हम लोगों के लिए नहीं है क्या, क्या हम अप्लाई नहीं कर सकते हैं, हम अप्रेंटिसशिप नहीं करते हैं क्या, हमको ITI करना पड़ेगा, अदरवाइज़ ITI को ही यहाँ पर अपॉर्चुनिटीज़ अवेलेबल है हम लोगों के लिए है कि नहीं है। तो गाइस फाइनली इस वीडियो में हम पहले भी उस वीडियो में भी बताया था कि गाइस सभी कैंडिडेट यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं अगर आप पास आउट हैं तो। यहाँ पर आपको पोर्टल में कहीं नज़र आ रहा है क्या कि सिर्फ ITI कैंडिडेट ही यहाँ पर एलिजिबल हैं? कहीं आपको भी देखने को मिल सकता है कि सिर्फ ITI कैंडिडेट यहाँ पर एलिजिबल हैं। नहीं गाइस, यहाँ पर सभी अप्लाई कर सकते हैं, सभी फॉर्म के लिए यहाँ पे रजिस्ट्रेशनशिप कर सकते हैं, रजिस्ट्रेशन मिलेगा, उसके बाद अप्रेंटिसशिप के लिए आप अप्लाई कर सकते हैं। कई सारी कंपनियों में आपके लिए भी अपॉर्चुनिटी जो भी अवेलेबल होती है। तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं आपको रजिस्ट्रेशन करना कैसे है। मैं थोड़ी आपको हिंट दे देता हूं, अदरवाइज आपको वीडियो सर नीचे पड़ी है, बिल्कुल सिमिलरली उसी तरह आपको फॉर्म को फिल करना है, लेकिन मैं आपको पहले हिंट बता दूं उसमें क्या प्रोसेस होगा। सबसे पहले इस पोर्टल पे आपको ओपन कर लेना है, जो कि लिंक आपका जो है डिस्क्रिप्शन मिल जाएगी, और यहाँ से आपको रजिस्टर बटन पर आपको यहाँ पे क्लिक करना है, आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो रजिस्टर पर आप क्लिक कीजिएगा तो यहाँ पे ऑलरेडी कुछ ऑप्शन आपको नजर आएगा, कैंडिडेट है, एस्टैब्लिशमेंट है, उसके बाद थर्ड पार्टी एग्रेटर है, और नेक्स्ट आपका यहाँ पे बीटीपी नजर आएगा। उसको आपको कुछ नहीं करना, सीधा आपको कैंडिडेट पे यहाँ पे क्लिक।
तो यहाँ पर कैंडिडेट रजिस्ट्रेशन के लिए बेसिक पर्सनल डिटेल्स आपको यहाँ पे फिल करना है। अदरवाइज यहाँ पे अपना सबसे पहले नेम फिल करना है, जो भी फिल कीजिएगा अपना Tenth के मार्कशीट बेसिस पे फिल कीजिएगा। नेक्स्ट आपको यहाँ पे father's name, mother's name, spouse name जो भी है फिल कर देना है और अपना यहाँ पे रिलेशनशिप सर्च कर लेना है। यहाँ पे रिलेशनशिप आपका है क्या इनके साथ, डीओबी एंटर करना है, जेंडर यहाँ पे फिल करना है, सेलेक्ट कर लेना है। फिर अपना mobile number, mobile number alternate mobile number आप दे सकते हैं, अदरवाइज मोबाइल नंबर आपको कंपलसरी है और ईमेल आईडी काफ़ी ज़रूरी है आप सबके लिए, मायने रखता है इसमें। उसके बाद यहाँ पे अपना छोटा सा एक पासवर्ड आपको क्रिएट करना है, कंफर्म पासवर्ड क्रिएट करके बाद इसको डिक्लेयर यहाँ पे साइन कर देना है। नेक्स्ट आपको यहाँ पे सिंपली जो है सबमिट कर देना है। तो आपको ऑलरेडी यहाँ पे रजिस्ट्रेशन नंबर मिल जाएगा गाइस। तो चलिए मैं बताता हूँ उसके बाद आपको करना क्या है। एक्चुअली गाइस मैं आपको यहाँ पे डायरेक्टली जो है प्रोफाइल पे ले आया हूँ एजुकेशनल डिटेल्स में आपको फिल करने के लिए, और प्रोसेस वाइज शुरू से लेकर अंत तक आपको फॉर्म फिल करना है स्टेप बाय स्टेप, कहीं आपको मिस्टेक नहीं करना है। इसकी वीडियो आपको लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगी, वो वीडियो एक्चुअली देखना है। लेकिन मैं इसमें प्रोसेस आपको बताऊँ तो उसमें थोड़ा सा चेंज आपको क्या करना है, बिल्कुल छोटा सा चेंज करना। क्वालिफिकेशंस में मात्र आपको चेंज करना है। यहाँ पर सेलेक्ट ऑफ क्वालिफिकेशन टाइप आपको जो भी है, टेक्निकल क्वालिफिकेशन यानी कि आप ITI Diploma किए हैं तो आपको टेक्निकल क्वालिफिकेशन यहाँ पे सेलेक्ट करना है, अदरवाइज नहीं किए हैं तो फाइनली आपको यहाँ पर जो है एजुकेशनल क्वालिफिकेशन पे क्लिक करने के बाद सेलेक्ट क्वालिफिकेशन करना है। और इसमें देख सकते हैं six pass, eight pass, post graduate हैं आप, एलेवेंथ हैं, ITI पास हैं, नाइन्थ पास हैं और आपका यहाँ पे डॉक्टरल डिग्री है, Twelfth पास हैं, अदरवाइज सेवेंथ पास है, ITI ड्यूअल है, ग्रेजुएट है और एडवांस Diploma किए हैं, फिफ्थ पास भी हैं, Tenth पास भी है, Diploma भी है, अदर्स। मान लीजिए आने पर सभी के लिए अपॉर्चुनिटीज़ अवेलेबल है, सबके लिए अप्रेंटिसशिप आप कर सकते हैं। आपके लिए भी यहाँ पर कंपनी में जो यहाँ पर अप्रेंटिसशिप का मौका जो दिया जाता है। तो आप Tenth पास जो भी क्वालिफिकेशंस हैं रिलेवेंट आपको वही बिल्कुल यहाँ पे सेलेक्ट करना है, मात्र आपका उतना ही काम यहाँ पे जो है मैं इस वीडियो में आपको बताने आया हूँ। तो आपको जो भी क्वालिफिकेशन मान लीजिए Tenth है, Tenth आपने फिल कर लीजिएगा, Tenth फिल। नेक्स्ट उसके बाद यहाँ पे कैटेगरी है, ये वर्क नहीं करेगा, टेक्निकल क्वालिफिकेशन आपने चूज किया तभी वर्क करेगा, अदरवाइज यहाँ पे स्पेशलाइजेशन में आपको जहाँ पे टिक करना है। उसके बाद अपना यहाँ पे सब्जेक्ट जो था यहाँ पे जितने थी वो आपको फिल करना है। फिर आपका यहाँ पर देख सकते हैं इंस्टीट्यूट क्या था, यानी कॉलेज का नाम और एग्रेंट मार्क्स आपका टोटल कितना एवरेज मार्क्स था, अटेंड कितना मार्क्स आपने अटेंड किया, इंटर मैक्सिमम मार्क्स कितना था, मान लीजिए इसमें 480 लाया मार्क्स है Tenth में और टोटल 500 मार्क्स था, परसेंटेज आपका क्या होगा ये फिल करना है। उसके बाद उसमें स्टार्ट डेट आपका कब था, एंड डेट कब था, अदरवाइज एंड डेट आपका बहुत महत्वपूर्ण है तो एंड डेट आप सर्टिफिकेट के अनुसार फिल कीजिएगा, अदरवाइज स्टार्ट डेट में कोई भी आगे पीछे आप कर सकते हैं, आपको नहीं याद है तो। उसके बाद यहाँ पे सेलेक्ट डॉक्यूमेंट, यहाँ पे क्वालिफिकेशन जो भी आपका रिलेटेड है Tenth पास है तो उसका सर्टिफिकेट आपको फाइनली अपलोड करके सबमिट कर देना है, यानी अपडेट कर देना। तो मात्र इतना ही चेंज करना है, अदरवाइज सब अप्रेंटिसशिप के लिए रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं और पूरा प्रोसेस क्या है वो वीडियो आपको नीचे देख लेना और उस पर रजिस्ट्रेशन कर लेना है गाइस। अब मैं बता आने वाला हूँ कि कैसे आपको यहाँ पर जो है फिर आपको अप्रेंटिसशिप के लिए अप्लाई करना है। जस्ट इसके पोर्टल पे आपको आ जाना है गाइस, इसके पोर्टल का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, उसको ओपन कीजिएगा तो यहाँ पर अनाउंसमेंट पे सेक्शन में आपको मिलेगा, देख सकते हैं रिसेंट अप्रेंटिसशिप अपॉर्चुनिटी पोस्टेड। यहाँ पे जितनी भी वैकेंसीज आउट की गई है टोटली आपको यहाँ पर लिंक मिल जाएगा और जो भी आपका रिलेटेड है इसको अप्लाई नाउ पे क्लिक कीजिएगा तो यहाँ पर अप्लाई कर ले सकते हैं। अदरवाइज इसको यहाँ पर सबसे पहले आप व्यू कर लीजिएगा, यानी कौन कौन सी अपॉर्चुनिटीज अवेलेबल है, कौन कौन से टाइप हैं, कितना घंटा आपको काम करना पड़ सकता है, कितना आपको यहाँ पर स्टाइपेंड मिलने वाला है, अदरवाइज कौन कैंडिडेट यहाँ पर क्वालिफिकेशन एलिजिबल है। देख सकते हैं यहाँ पर क्वालिफिकेशन सिंपली Tenth जो 12th पास मांगा गया है। तो इस तरह से करके अप्लाई करना है। जैसे अप्लाई फिर अपॉर्चुनिटीज ब्लॉक कीजिएगा तो देख सकते हैं please log in for applying, यानी कि आपको सबसे पहले लॉगिन कीजिएगा तो आराम से ये लॉगिन हो जाएगा, उसके बाद अप्लाई कर लीजिएगा गाइस। तो मात्र इतना ही प्रोसेस है गाइस। और सभी कैंडिडेट जो भी क्वालिफिकेशन डिग्री आपके पास, बिल्कुल अपॉर्चुनिटी आप सबके लिए इस पोर्टल पे आप अप्लाई कर सकते हैं और अप्रेंटिसशिप भी कर सकते हैं अपने लर्नर, अगर अपने स्टेट में भी जो भी रिलेवेंट कंपनी है वहाँ पर भी अप्लाई आप कर सकते हो। तो होपफुली गाइस ये वीडियो आपको यूजफुल लगा होगा, लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों तक जरूर शेयर कीजिएगा, क्योंकि कई सारे Tenth स्टूडेंट हैं जो खाली बैठे हुए हैं अप्रेंटिसशिप को छोड़कर। आप सबको पता लगता है ITI किए हैं तभी वो अप्रेंटिसशिप कर सकते हैं, लेकिन ऐसा नहीं है, आपके लिए भी अपॉर्चुनिटीज़ निकाली जाती है। होपफुली गाइस ये आपको वीडियो जरूर लाइक अच्छा लगा होगा। चैनल पे अगर आप पहली बार विजिट कर रहे हैं सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा और कहीं से भी आपको डाउट लगे, प्रॉब्लम हो, कमेंट जरूर कीजिएगा, आपकी हेल्प की जाएगी। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।